बृटेंग के जिगर्स हेल्थ केर कंपनी Johnson & Johnson के बेबी पाउडर की बिक्री पर पूरी दुनिया में करती बंद लग सकता है कंपनी पहले ही अमेरिका और कनादर में इसकी बिक्री बंद 2020 में ही कर चुकी है अमेरिके रेकुलेटर ने दावा किया है कि उन्हें कमपनी के बेबी पाउटर में कैंसर पैदा करने वाले तत्व मिले हैं इस खुलासे के बाद कमपनी की आफ़त बढ़ गई कमपनी के खिलाफ 34,000 से अधिक मामले चल रहे हैं इनमें कई महिलाई भी हैं जिनका दावा है कि उन्होंने कमपनी का बेबी पाउटर यूज़ कि और बाद में उन्हें ओवरी एन कैंसर हो किया आलाकि जॉंसन और जॉंसन ने इस बात का खंडन किया है कि उसका बेबी पाउटर नुकसान दाएगा उनका कहना है कि उतरी अमेरिका में विक्री में गिरावट की कारें उसने इसे वहाँ से हटाया था क्या है टेल्क? टेल्क के दुनिया का सबसे सॉफ्ट मिनरल है ये कई देशों में बनता है पेपर, प्लास्टिक्स और फार्मसिटिकल सहित का इंडस्ट्री में इसका व्यापक इस्तमाल होता है इसका इस्तमाल नैपी रैश और दूसरी तरह की पोस्नल हाइट्री में होता है कई बार इसमें asbestos मिला होता है और जो शरीर में कैंसर पैदा कर सकता है Guardian की एक खबर के मुताबर के दुनिया भर में इसकी विक्री रोकने के लिए शेयर होल्टर वोड की तयारी की जा रही है लंदन में निवेश प्लैक्फॉर्म ट्यूलिप शेयर ने इसका प्रस्ताव भी दिया ये प्रस्ताव अमेरिका की सिक्योलिटी एंड एक्स्चेंज कमिटी को भी पीचा किया उन से पूछा गया है कि कमपनी की एपरल में होने वारी सलाना मीटिंग में पहले ऐसा करना जायज है या फिर नहीं इस बीच कमपनी ने अमेरिकी रेगुलेटर को पत्र लिखकर शेयर होल्डर रेजोलिशन्स को अवैदम मानने का अनुरोद किया उनका कहना है कि इस से कमपनी के खिलाब दुनिया भर में चल रहे मुकदमों पर असर पड़ेगा जॉनसन और जॉनसन पहले ही दुनिया भर में अर्बो डॉलर का मुआफ़जा दे चुकी है इस तरह की और जानकरी से अबडेट रहने के लिए हमारी चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए